हलो फ्रेंज, यूटूब चलें बिजनेस मंतरा पर आपका स्वागत है आज निव बिजनेस आइडिया में ब्राइडल बिजनेस के बारे में जानकरी दे रही हूँ ब्राइडल आइटम की डिमांड हर छोटे बड़े सहर में तेजी से बढ़ रहा है लोगों की डिमांड को देखते हुए ब्राइडल इस्टोर सुरू करके काफी अच्छी कमाई कर सकते हैं ब्राइडल इस्टोर की सुरुवात किसी भी छोटे बड़े सहर में कर सकते हैं सादियों का मोसम जैसे ही शुरू होता है ब्राइडल आइटम वो की खरिदारी के लिए स्टोर पर लोगों की भीर लगनी शुरू हो जाती है भले ही सादी की तीतिया या लगन कुछी दिनों के होते हैं लेकिन कम समय में ही काफी अच्छी कमाई हो जाती है लोगों का मानना है, जीवन में साधी एक बार होती है, इसलिए वे साधी में दिल खोल कर फैसा खर्च करते हैं. दूसरी बात, लोग दिखावे के लिए भी पैसा पानी की तरह खर्च करते हैं, इसका फायदा तुकानदारों को मिलता है. Bridal store क्या है? ब्राइडली स्टोर एक ऐसा इस्टोर जासाधी से संबनी सभी सामर्गी मिलते हैं स्टोर में न्यू स्टाइलिस डिजाइन के ब्राइडल ड्रेस, मेक अप किर्ट, आर्टिफीसियल जोलरी और अन्य एसे सीरीज भी आसानी से मिल जाते हैं Bridal Store पर सबी आइटम एक जगह मिल जाने की बज़र से लोग भागदर और परिसानी से बज जाते हैं इसलिए आजकल Bridal Store का चलन तेजी से बढ़ रहा है लोग इसे कापी पसंद भी कर रहे है Bridal Store शुरू कर रहे हैं तो Bridal सामर्गी के बारे में अच्छी जानकरी होना जरूरी है Bridal सामर्गी की एक लंबी रेंज, सिर्प लहंका, सेरवानी, पगरी ही नहीं बहुत सारी आइटोमों की आवसकता होती है उन सभी सामर्गी को आप अपने इस्टो पर रखेंगे, तभी आपको अच्छा रिस्पॉंस मिलेगा यदि Bridal सामर्गी के बारे में बहुत अधिक नॉलेज नहीं है, तो किसी जानकर व्यक्ति को अपने या काम पर रखे ब्राइटल स्टो शुरू करने के पहले ही अची तरह से प्लान बना ले कि आप किस तरह का ब्राइटल स्टो शुरू करना चाहते हैं क्योंकि हर जाती अधर्म में ड्रेस से लेकर हर तरह की चीज़े अलग-अलग होती है ध्यान रखे, आपके सहरी छेत्र में चिस तरह के रिती रिवाज बाली साधिया अधिक होती है, उन्ही सामागी को अपने स्टोर पर अधिक रखे किसी भी बिजनेस के लिए लोकेशन कापी माहने रखता है, वैसे ही बाइडल स्टोर के लिए भी लोकेशन का ध्यान रखना होगा, में मार्केट, प्राइम एरिया, पॉस कालनी, में रोड जैसे एरिया में बाइडल स्टोर शुरू करेंगे तो रिस्पॉंस अच्छा इस्टोर ग्राउन फ्लोर पर हो तो काफी अच्छा होगा दूसरी तीसरी मंजिल पर लिफ्ट है तो वहां भी इस्टोर शुरू कर सकते हैं ब्राइडल स्टोर के डेकोरेशन पर ध्यान दे यदि अब आइडल स्टोर शुरू कर रहे हैं तो स्टोर का डेकोरेशन काफी आकरसक होना चाहिए स्टोर के अंदर की लाइटिंग परफेक्ट हो और स्टोर हर तरह के ब्राइडल आइटमों से भरा होना चाहिए जिससे कस्टमर जैसे स्टोर में एंट्री करें, वो सजावट और आइटमों में हो जाए हर आइटम को देखर उसे लगे या उसके मतलब की हर चीज मौजूद है ब्राइडल स्टोर की सजावट के लिए पोफेशनल डेकोरेटर की मदद ले सकते हैं ब्राइडल स्टोर की पब्लिसिटी बहुत ज़रूरी है इसके लिए कलर पेपर पर ब्राइडल स्टोर का एड़ पब्लिस करें इसे आसपास के एरिया में डिस्टूट करवाए लोकल केबल पर इस्टिप चलवाए पेपर में साधी सीजन के आसपास रेगुलर एड देर सहर के प्राइम लोकेशनों पर बैनर बाहोडिंग लगभाए अपने स्टोर की छट पर डिजिटल डिस्प्रे लगभाए जिसमें स्टोर के कुछ वीडियो हो तो कापी अच्छा होगा ब्राइडल स्टोर के लिए सस्ते में माल आप पुरानी दिल्ली के चादनी चोग एरिया से ला सकते हैं यह देश का एक ऐसा मार्केट है जा आपको इंडिया के सभी मसूर डिजाइनर्स के डुबलिकेट यानि कौपी किये हुए ड्रेस में मिल जाएंगे यह एक से बढ़कर एक डिजाइन के वे ब्राइडल डेस काफी कम कीमत में मिल जाएंगे ब्राइडल लहेंगे साड़ी असूत आदी खरीदारी के लिए चादनी चोग दिल्ली का कट्रा बाजर बहुत ही बड़ा मार्केट है नील कट्रा नया कट्रा इस तरह से ये कई हिस्सों में बटा हुआ है कट्रा बाजर से साधी के लहेंगे साड़ी असूत आदी काफी कम दामों में खरीच सकते हैं जब भी खरीदारी करने जाए वहाँ एक दिन पहले मार्केट की अच्छे से रेकी करे अगले दिन खरीदारी करें ये होल्सेल मार्केट है यहां डिजाइन, कलर और प्रिंट के हिसाब से रेट बदलते जाते हैं यहां एक या दो पीस सेल नहीं किये जाते होल्सेल रेट पर खरीदारी करने के लिए कम से कम छे पीस खरीदारी करनी पड़ेगी इससे बचत कई गुना बढ़ जाती है आप इस बात से अंदाजा लगा सकती है कि यहां से खरीदा गया 2000 का लेंगा अपने साय में कम से कम 5000 रुपे में आसानी से बेश सकते हैं ब्राइडल जोल्री या डिजाइनर जोल्री खरीदने के लिए चानी चौक का जरीवा मारके फेमस है यहां गोल्ड और सिल्वर की जोल्री से लेकर आर्टिफिसियल ब्राइडल जोल्री की सभी वराइटी मिल जाएगी जोल्री की जितनी latest design यहां दिख जाएगी, वो और कहीं देखने में महिनों लग जाएंगे, यहां से थोक के भाव जोल्री ला सकते हैं ब्राइडल के अन्य सामगी चादनी चोग के किनारी बाजार में मिल जाएगा चादनी चोग के किनारी बाजार में फैंसी गोटा पट्टी, लेश, साधी की पगडिया, सगून के लिफापे, सगून की इथाली, जोयली बॉक, पगड़ी पर लगाने वाला ब्रोच आदि सभी सावन मिलेगा यहां से आप काफी सस्ते भाव में इन्हें खरी सकते हैं फ्रेंस वाइडल इस्टोर के बारे में दी गई जानकरी पसंद आने पर इसे लाइक वाशेर करें जो भाई चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्क्राइब कर दे, साथी बेल आइकन पर प्रेस कर दे आज के लिए बस इतना ही फिर मुलाकात होगी एक न्यू बिजनेस आइडिया के साथ बिजनेस मंता चैनल पर गुडबाई टेक किया